How to create Facebook page easily in 2020। आज के वीडियो में इस मेथड को किस तरीके से अप्लाई करना है और फेसबुक का पेज किस तरीके से क्रिएट करना है। वेल, बेसिकली यहाँ पे फेसबुक का पेज आपको क्रिएट करने के लिए कोई भी फेसबुक के वेबसाइट पे जाके लॉन्ग प्रोसेस आपको करने की ज़रूरत नहीं है। आप इजीली अपने फेसबुक के एप्लीकेशन का यूज़ करके भी शॉर्ट वे में फेसबुक पेज यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। वेल, अगर आपको बेसिकली नहीं पता कि Facebook Page का क्या बेनिफिट है तो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। अगर आपका एक बिज़नेस है और आप अपने बिज़नेस को ऑनलाइन फेसबुक पर प्रमोट करना चाहते हैं और अपने बिज़नेस को बढ़ाने के लिए, तो आपको यहाँ पे Facebook Page Create करना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। जिन लोगों को पता है कि फेसबुक पेज किस तरीके से काम करता है, वे लोग घर बैठे-बैठे महीने का तीस से पचास हज़ार रुपये हर महीने कमा रहे हैं। यस, because आप Facebook Page Create करके यहाँ पर घर बैठे-बैठे पैसा भी कमा सकते हैं। तो आपको Facebook Page Create करना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है अगर आप वर्क फ्रॉम होम करना चाहते हैं और अपने बिजनेस को ऑनलाइन ग्रो करना चाहते हैं, because Facebook पर आपको मोस्ट ऑफ द कई सारे ऐसे यूज़र्स मिल जाएंगे जो यहाँ पर ऑनलाइन चीज़ें ज़्यादा देखना पसंद करते हैं। तो अगर आपको नहीं पता किस तरीके से Facebook Page Create करना है फेसबुक एप्लीकेशन का यूज़ करके, so in that case you can just continue with this video. तो Facebook Page Create करने के लिए आपको इस थ्री डॉट लाइन पे क्लिक करना है। Then इसके बाद इस पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको डायरेक्टली इस क्रिएट पेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। Then इसके बाद गेट स्टार्टेड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सबसे फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है वो है आपको अपना पेज का नेम सिलेक्ट करना होगा, यानी कि जो भी आपका पेज का नेम आप सेट करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे सेट करना है। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है कैटेगरी। अगर आपका बिजनेस है, अगर आपका जनरल स्टोर है तो आपको उसी कैटेगरी के रिलेटेड कोई कीवर्ड्स आपको यहाँ पे टाइप करना है, या तो अगर आप पर्सनल यूसेज के लिए अगर आप Facebook Page Create कर रहे हैं तो आपको पर्सनल ब्लॉग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, या तो प्रोडक्ट एंड सर्विस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है अगर आपका बिजनेस है तो। Then next option पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अगर आपका बिजनेस है और तो अगर आपने कोई वेबसाइट क्रिएट किया है ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, तो आपको उस वेबसाइट का लिंक आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। Then इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अगर वेबसाइट नहीं है तो I don't have website के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है आपका प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ पे सेट करना। तो प्रोफाइल फ़ोटो इसमें सेट करने के लिए कोई बड़ी बात तो नहीं है, जैसा आपको डायरेक्टली फ़ोटो के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको गैलरी में रिडायरेक्ट कर देगा। गैलरी से आपको कोई भी फ़ोटो यहाँ पे चूज़ करके सेट कर देना है। लेकिन यहाँ पे जो फेसबुक पेज का जो कवर फ़ोटो है उसका एक साइज़ है, तो अगर आपको कवर फ़ोटो का साइज़ नहीं पता तो आप गूगल नॉर्मली गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं फेसबुक पेज कवर साइज़। तो वो साइज़ आपको यहाँ पे चेक कर लेना है। उसके बाद उसके हिसाब से आपको फ़ोटो क्रॉप करके उसे एडिट करके यहाँ पर एज ए कवर फ़ोटो के बेस पर सेट कर देना है। तो इसके बाद आपको सेट करने के बाद डायरेक्टली आपको डन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको डायरेक्टली नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सो फाइनली हमारा जो फेसबुक पेज है वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। तो जैसे फेसबुक पेज आपका यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा देन इसके बाद आपको सबसे फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है वो है यहाँ पर ये वाला ऑप्शन को सेट करना है, ऐड अ बटन। यहाँ पर आपको बटन को ऐड करना है। तो अगर आप जो भी चाहो यहाँ पे आप बटन आप सेट कर सकते हैं, कॉल ना होगा या बुक ना होगा, शॉप ना होगा, बाय गिफ्ट कार्ड का, ताकि एक बटन है तो कि लोग जो भी आपके फेसबुक पेज पर विजिट करें तो वो उस बटन पे क्लिक कर सके। और जैसे क्लिक करें तो उसके बाद आपका जो वेबसाइट है अगर तो वेबसाइट का लिंक आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है, जिससे कोई भी यूज़र्स अगर उस बटन पे क्लिक करे तो डायरेक्टली वो आपके वेबसाइट पर रिडायरेक्ट हो जाए। सो फाइनली ये इतना ही सेटिंग आपको यहाँ पे कंप्लीट कर देना है। कंप्लीट करने के बाद आपका फेसबुक पेज यहाँ पर पूरी तरीके से क्रिएट हो जाएगा। तो काफ़ी ईजीएस्ट सा प्रोसेस है। इस शॉर्ट प्रोसेस का यूज़ करके आप इजीली अपना फेसबुक पेज क्रिएट कर सकते हैं इस फेसबुक एप्लीकेशन का यूज़ करके। So it is very useful. I hope you like this information. This will help you in 2020 and in future as well. Thanks for watching. Have a good day.